अब तक बाजार में चीनी मूर्तियों का कब्जा रहता था। लोग भी चीनी मूर्तियां ही खरीदते थे, लेकिन हालात बदले से लग रहे हैं। लोग भारत में बनी चीजों को ही खरीदने पर जोर दे रहे हैं। इसी कड़ी में स्वदेशी उत्पादों और यहाँ के लोगों को बढ़ावा मिल रहा है। कानपुर में भी पहली बार देसी गायों के पंचगव्य से देव प्रतिमाओं का निर्माण किया जा रहा है। कानपुर गौशाला सोसाइटी ने इसकी शुरुआत की है, जिसे खूब तारीफ भी मिल रही है। मिट्टी या किसी और चीज से नहीं, बल्कि ये मूर्तियां गोबर से बनाई जा रही हैं, जो पर्यावरण के अनुकूल हैं। गौ सेवा आयोग के निर्देश पर इन मूर्तियों को बनाया जा रहा है। पंचगव्य की जांच के लिए रविवार को प्रतिमाओं के नमूनों को मथुरा लैब में भेज दिया गया है। यह शुरुआत कुछ माह पहले गौ सेवा आयोग के अध्यक्ष श्याम नंदन सिंह की पहल पर हुई थी। उन्होंने कानपुर गौशाला सोसाइटी को देसी गायों के दूध, दही, घी, गोमूत्र और गोबर से गणेश, लक्ष्मी, कुबेर, गंगा और हनुमान जी की प्रतिमाएं बनाने के लिए कहा था। साथ ही एक हजार प्रतिमाओं और एक लाख दीपक खरीदने की बात भी कही थी। इसके आधार पर ही सोसाइटी ने गौशाला के अंदर ही प्रतिमाओं का निर्माण शुरू कर दिया। इस कार्य में अन्य लोगों को भी जोड़ा गया, जिससे प्रतिमाओं और दियों की बिक्री से गौशाला आर्थिक रूप से मजबूत भी बन सके। हालांकि अभी इन दियों और मूर्तियों की कीमत तय नहीं हुई है। कानपुर गौशाला सोसाइटी के संयोजक सुरेश गुप्ता का कहना है कि पंचगव्य की प्रतिमा के बहुत से लाभ हैं। देसी गाय के गोबर से रेडिएशन घर में प्रवेश नहीं करता। इनके पूजन से पर्यावरण शुद्ध रहेगा। साथ ही विसर्जन करने से जल प्रदूषण भी नहीं होगा। वहीं जलीय जीवों को खाना भी मिल जाएगा। एक प्रतिमा की ऊंचाई करीब 6 इंच और वजन करीब 60 ग्राम है। आयोग को भेजने के बाद जो प्रतिमाएं बचेंगी उन्हें स्थानीय बाजार में बेचा जाएगा। यदि आपके पास भी आत्मनिर्भरता से जुड़ी कहानियां हैं तो हमें जरूर लिखें और हमारे इस वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और इनबॉक्स में अपने कमेंट अवश्य डालें।